Audio Jungle. Audio Jungle.
तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में crispy Schezwan chilli potato कैसे बनाए जाते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और इनको आप इजीली 10 से 15 मिनट में घर पर भी बना सकते हैं। तो अगर आप सीखना चाहते हैं इतने टेस्टी चिल्ली पोटैटो घर पर कैसे बनाएं, वीडियो को आपने बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना है। यहाँ पर मैंने चार आलू लिए हैं, आलू को मैंने छील लिया है। छीलने के बाद मैंने इनको पानी में रखा है ताकि इनका जो कलर है बाहर से डार्क ना हो जाए। और इसके बाद इनको हम बैचेस में काटेंगे। तो ये देखिए वन बाई टू करना है और बैचेस देखिए कैसे काटते हैं। आलू को आपने टेढ़ा पकड़ना है और इस तरह से आलू के आपने चार पीस करने हैं, एक बराबर बैचेस काटने हैं तभी बराबर टाइम में पकेंगे। और इन्हीं बैचेस का यूज़ आप आलू गोभी वगैरह बनाते हैं ना उनमें भी कर सकते हैं। तो ये देखिए सारे आलू को यहाँ पर मैंने बैचेस में काट लिए। इसके बाद इनको पानी में डाल देंगे और पानी में एक से दो बार इनको धो लेना है ताकि इनके बाहर से जो एक्स्ट्रा स्टार्च है ना वो निकल जाए। और इसके बाद इनको एक छन्नी में रख देते हैं ताकि इनके बाहर से जो एक्स्ट्रा पानी था वो निकल जाए। इसके बाद हम इनकी कोटिंग करेंगे। सबसे पहले इसमें नमक ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है। आधा छोटा चम्मच इसमें एरोमेट पाउडर डालेंगे। एरोमेट पाउडर नहीं है आप इसको स्किप कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें चिल्ली पेस्ट ऐड किया है। अगर आपके पास चिल्ली पेस्ट नहीं है आप देगी मिर्च पाउडर का यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। और अगर आप सीखना चाहते हैं चिल्ली पेस्ट कैसे बनाते हैं होटल और रेस्टोरेंट में, तो चिल्ली गार्लिक नूडल की वीडियो मैंने लास्ट वीक ही अपलोड की थी और उसमें मैंने चिल्ली पेस्ट की रेसिपी भी शेयर की है साथ में। तो अच्छे से देखिए मैंने मैरिनेट कर लिया था आलू को। साथ में इसमें एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे। कॉर्नफ्लावर से कोटिंग होगी, अच्छी कोटिंग आएगी तो उससे क्या होगा, अच्छे क्रिस्पी बनेंगे हमारे पोटैटो। थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर इसमें और ऐड करते हैं और ये देखिए इस तरह से आपने आलू को बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से मिक्स करना है। तो इसी तरह से आपने तीन से चार बार कॉर्नफ्लावर की डस्टिंग करनी है। देखिए मिक्स कीजिए, फिर थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालिए। तो ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है, सिर्फ आपने जल्दी जल्दी मिक्स करना है, थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालना है। तो ये लगभग आपको तीन से चार बड़े चम्मच डालने पड़ेंगे इसमें कॉर्नफ्लावर के, और चम्मच से नहीं डालना है, हाथ से ही आपने इसकी ऊपर डस्टिंग करनी है। चम्मच से कॉर्नफ्लावर डालेंगे तो एक ही जगह गिरेगा और आलूओं पे अच्छे से वो कोट नहीं हो पाएगा। तो ये देखिए अच्छे से मैंने पोटैटो की यहाँ पे कॉर्नफ्लावर से कोटिंग कर ली है। अब हम इनको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए ऑयल का टेम्परेचर आपने यहाँ पे मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम में इनको आपने फ्राई करना है। और जितने ऑयल में पोटैटो आते हैं उतने एक बार में डाल दीजिए। और एक बात, आप कभी भी कुछ भी डीप फ्राई करते हैं तो आपने गहरे वाली कढ़ाई का यूज़ करना है, उसमें ना ऑयल कम यूज़ होता है। अगर आप फ्लैट कढ़ाई का यूज़ करेंगे आपको ऑयल बहुत ज़्यादा मात्रा में डालना पड़ता है कढ़ाई में। और ये देखिए मीडियम फ्लेम में आपने इनको कम से कम पाँच से सात मिनट तक डीप फ्राई करना है। यहाँ पे आराम से पकने दीजिए। आपके आलू अंदर तक तभी पकेंगे जब आप इनको आराम से फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे तो क्या होगा, एकदम से बाहर से जल तो जाएंगे बट अंदर से ना कच्चे रह जाएंगे।
तो यहाँ पे देखिए हमारे जो आलू हैं कितनी ज़बरदस्त इनके ऊपर कोटिंग आई है और अच्छे से मैंने इनको डीप फ्राई भी कर लिया है। तो लगभग 80 से 90 परसेंट हमारे आलू पक चुके हैं। इसको इनको दोबारा से फ्राई करेंगे। पहले इनकी सॉस बना के तैयार करते हैं। यहाँ पे मैंने एक चाइनीज़ बोक ली है और उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जैसे आपका थोड़ा सा गर्म हो जाए, दो आपने इसमें साबुत मिर्ची डालनी है। साबुत मिर्ची के साथ में आपने सीजवाइन पेपर कॉर्न डालने हैं। सीजवान पेपर कॉर्न अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो ऑनलाइन ही आराम से आजकल मिल जाते हैं। दो छोटे चम्मच भर के आपने इसमें बारीक कटवा लहसुन ऐड करना है और गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में आपने लहसुन को थोड़ी देर पका लेना है। ये सीजवन पेपर कॉर्न होते हैं ना, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इनसे। और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें बारीक कटा अदरक ऐड कर दिया है। साथ में थोड़ी सी हरी मिर्ची भी डालेंगे डाइस कटी हुई इसके अंदर। और गैस की फ्लेम आपने वैसे ही मीडियम टू हाई रखनी है, इनको भी थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं। तो ये देखिए अदरक लहसुन हमारा पक चुका है। इसके बाद इसमें प्याज और शिमला मिर्ची ऐड करेंगे। तो तीनों प्रकार की शिमला मिर्च का यूज़ किया यहाँ पे मैंने। अगर आपका रेड येलो नहीं है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। हाई फ्लेम में आपने शिमला मिर्च और प्याज को भी थोड़ी देर के लिए पका लेना है यहाँ पे। फिर हम इसमें Schezwan sauce ऐड करेंगे। तो दो छोटे चम्मच भर के मैंने इसमें Schezwan sauce ऐड कर दी है। अगर आप सीखना चाहते हैं Schezwan sauce घर पर कैसे बनाएं, वीडियो का लिंक मैं आपको एंड स्क्रीन में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा और सीख लीजिएगा। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, एक से दो मंथ तक Schezwan sauce ख़राब भी नहीं होती है। तो देखिए Schezwan sauce को भी मैंने पका लिया शिमला मिर्ची प्याज के साथ में। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद अपने गैस की फ्लेम मीडियम टू लो कर देनी है। फिर हम इसमें थोड़ा सा हरा प्याज ऐड कर देते हैं, साथ में सीजनिंग डालेंगे। एक छोटा चम्मच इसमें मैंने देखिए नमक ऐड कर दिया है और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें एरोमेट पाउडर डालना है। एरोमेट पाउडर का यूज़ अजीनोमोटो की जगह किया जाता है। एक छोटा चम्मच इसमें शुगर ऐड करेंगे और साथ में इसमें आधा छोटा चम्मच आपने डार्क सोया सॉस ऐड करनी है। एक से डेढ़ छोटा चम्मच आप इसमें विनेगर डाल दीजिए, वाइट विनेगर का यूज़ किया यहाँ पे मैंने। और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है। हाई फ्लेम में सॉस को भी अच्छी तरह से आपने पका लेना है यहाँ पे। तो ये देखिए सॉस हमारी यहाँ पे थोड़ी सी ड्राई हो चुकी है। फिर हम इसमें सीजवाइन पेपर कॉर्न का पाउडर ऐड करेंगे। सीजवाइन पेपर कॉर्न का पाउडर हम बना के रखते हैं और जब भी ऑर्डर आता है, कोई भी ऑर्डर आता है सीजवाइन का, तो उसमें हम इसको ऐड करते हैं। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालेंगे। कॉर्नफ्लावर से सॉस हमारी थोड़ी थिक हो जाएगी। जब हम इसमें पोटैटो डालेंगे अच्छे से सॉस की उसके ऊपर कोटिंग हो पाएगी। तो ये देखिए आपने ऐसी ड्राई सॉस बना के तैयार करनी है। इसके बाद हमने जो आलू फ्राई करके रखे थे इनको थोड़ी देर के लिए फिर से डीप फ्राई कर लेते हैं। जब हम इनको दूसरी बार डीप फ्राई करेंगे अच्छा क्रंच आएगा बाहर से। और गैस की फ्लेम आपने इस टाइम में मीडियम टू हाई रखनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में इनको दूसरी बार में आपने फ्राई करना है। और आप इन आलू को ना स्टोर करके भी रख सकते हैं। जैसे घर में केवल पार्टी होती है, कोई स्नैक्स बनाना हो तो आप इनको हाफ फ्राई करके रख लीजिए। जब आपने आलू को पार्टी में सर्व करना हो थोड़े से आलू फ्राई कीजिए और इस तरह से आपने सॉस बनानी है। सॉस भी थोड़ी ज़्यादा बना के रख लीजिए। सर्व करते टाइम में आपने आलू डालने देखिए सॉस में और इस तरह से हल्का सा इनको टॉस करना है। टॉस करने के बाद जल्दी से आप इनको सर्व कर दीजिए गर्मा गर्म। अच्छे क्रिस्पी भी रहेंगे, अच्छे टेस्टी बनेंगे। तो वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। Okay friends, thank you.